Hi guys, welcome to BE BANKER। स्वागत है आपका आज की current affairs की क्लास में। वीडियो शुरू करने से पहले आपको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब। आप कर सकते हैं हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा और टेलीग्राम पे फॉलो डेली अपडेट्स के लिए, तो make sure you do follow. तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, which country will designate Iran's Revolutionary Guards, which is also known as IRG, as a terrorist organization? कौन सा देश ईरान के क्रांतिकारी guard, which is also known as IRG, को आतंकवादी संगठन के रूप में नामित करेगा? तो वो कंट्री कोई और नहीं, वो है यूएसए। अमेरिका ईरान के रिवॉल्यूशनरी गार्ड्स को आतंकवादी संगठन के रूप में नामित करेगा। इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड्स कॉर्प्स का गठन लिपिक शासन का बचाव करने के लिए उन्नीस सौ उनासी की इस्लामिक क्रांति के बाद एक मिशन के साथ किया गया था। आईआरजीसी ईरान का, अ, की बैलिस्टिक मिसाइलों और परमाणु कार्यक्रम का प्रभारी है। आईआरजीसी के पास सेना, नौसेना और वायु इकाइयों के साथ अनुमानित 1,25,000 मजबूत सेना है। मीन्स आईआरजीसी जो है वो काफ़ी पावरफुल है और इसी वजह से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने डिसाइड किया है कि इसको, अ, आतंकवादी संगठन के रूप में नामित किया जाए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following countries has joined the International Solar Alliance in April 2019? निम्नलिखित में से कौन सा देश अप्रैल 2019 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हो गया है? तो ये देश है बोलीविया। बोलू-, बोलीविया अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हो गया है। बोलीविया के राष्ट्रपति इवो मोरालेस ने बोलीविया के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की यात्रा, अ, के, अ, दौरान सौर गठबंधन समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो गाइस, बोलीविया में जब हमारे राष्ट्रपति, अ, यहाँ पे, अ, this will be India, right? So हमारे, अ, भारत के जो राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, वो जब वहाँ पे पहुँचे थे तब बोलीविया के राष्ट्रपति के साथ उन्होंने, अ, सौर, अ, ऊर्जा पे हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, बोलीविया भी जो है वो, अ, सोलर पैनल में शामिल हो गया है। ठीक है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस भारत और फ्रांस की एक पहल है जिसका प्रमुख उद्देश्य जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग है, राइट। तो ये बेसिकली यहाँ पे कितने सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं। ये क्वेश्चन मिल जाते हैं कि अभी सौर ऊर्जा, अ, के दे पैनल में जो देश शामिल हुआ है वो नया कौन है, तो उसका आंसर मैंने बता दिया बोलीविया। कैसे उसने, उन्होंने किया, अभी रामनाथ कोविंद जी जब गए थे वहाँ पे यात्रा के दौरान, तब बोलीविया और इंडिया दोनों ने हस्ताक्षर किए सौर ऊर्जा पैनल वाले चीज़ पे, बोलीविया को इंक्लूड कर लिया।
और ये है क्या, आईएसए है क्या, इंटरनेशनल सोलर अलायंस है क्या? ये बेसिकली इंडिया और फ्रांस का एक कंबाइंड प्रोजेक्ट है, कह सकते हैं प्रोजेक्ट इसको, जो कि प्रमुख उद्देश्य जलवायु परिवर्तन से होने वाले ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए है, ठीक है। तो ग्लोबल वार्मिंग बेसिकली होती क्यों है गाइस, हम सबको पता है जितने तरह के आज के अत्याधुनिक चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं वो सारे रीजंस है ग्लोबल वार्मिंग के। तो जब हम लोग नेचुरल चीज़ें यूज़ करेंगे जैसे कि सोलर एनर्जी है ना, वो नेचुरल चीज़ है, तो हम लोग एनर्जी के लिए देखिए, अब एनर्जी के बिना तो लाइफ चलने से रही, जैसा हमारा हो गया है लाइफस्टाइल उसके हिसाब से वी नीड एनर्जी हर जगह पे, हर मोमेंट पे, है ना, हर चीज़ के लिए, चाहे मोबाइल चार्ज करना हो, लैपटॉप चार्ज करना हो, घर पे इलेक्ट्रिसिटी हो, व्हीकल हो, हर चीज़ के लिए। तो अब क्या कर रहे हैं ना, इंडिया और फ्रांस ने मिल कर के ये एक प्रोजेक्ट कह सकते हैं हम लोग इसको, जिसमें उन्होंने नेचुरल एनर्जी को मतलब यूज़ करने के लिए सोलर अलायंस पे हस्ताक्षर करके दोनों देश इसमें आगे बढ़ रहा है। और अब एक नया देश जो इसमें शामिल हो गया है वो है बोलीविया। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who was appointed as the head of Google's industry agency partnership in 2019? April 2019 में गूगल की उद्योग एजेंसी भागीदारी के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो इनका नाम है मयूरी कांगो, ठीक है। मयूरी कांगो गूगल की उद्योग एजेंसी भागीदारी के प्रमुख रूप में नियुक्त किया गया है। गूगल इंडिया में शामिल होने से पहले मयूरी ने परफॉर्मेंस में एक प्रबंधक निदेश के रूप में, निदेशक के रूप में काम किया है, जो कि पब्लिसिस ग्रुप का हिस्सा है। तो उनका पहले वो कहाँ काम करती थी? वो परफॉर्मिक्स में एक प्रबंधक निदेशक के रूप में काम करती थी। वो बॉलीवुड की पूर्व अभिनेत्री हैं जिन्होंने नसीम जैसी फिल्मों में काम किया है। तो इनका और थोड़ा सा थोड़ा पीछे जाते हैं तो बैकग्राउंड देख लेते हैं। इन्होंने नसीम जैसी फिल्मों में बॉलीवुड में काम कर, कर चुकी हैं वो। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which will manufacture India's first artificial intelligence enabled electric motorcycle in June 2019? जून 2019 में वो कौन सी भारत की पहली एआई का मतलब है यहाँ पे गाइज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सक्षम इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल का निर्माण करेगी, ठीक है। तो वो है रिवॉल्ट इंटेलिकॉर्प, ठीक है। ये कंपनी का जो नाम है ये है रिवॉल्ट इंटेलिकॉर्प। चलिए देख लेते हैं अगला question. Who was appointed as the next high commissioner of India to Republic of Cameroon in April 2019? April 2019 में कैमरून गणराज्य में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हैं राकेश मल्होत्रा जी। राकेश मल्होत्रा को कैमरून गणराज्य में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। वो वर्तमान में counsellor general consult consultant general of India Melbourne के रूप में काम करते हैं। तो फिलहाल उन वो जो काम करते हैं वो अभी मेलबर्न कंट्री के लिए काम करते हैं, मतलब इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव के हिसाब से काम करते हैं मेलबर्न का, मतलब मेलबर्न के लिए, और अभी वो कैमरून के लिए उनको उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया जाएगा। तो गाइस यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता दूं कि इंडिया में जो है लोग अपॉइंट किए जाते हैं, जैसे जिनको आप कह सकते हैं दूत, है ना, दूत के हिसाब से, और वो ऑफिस होता है हर कंट्री का, ऑलमोस्ट हर कंट्री की एम्बेसी जिसको कहते हैं हम लोग, ऑफिस होता है। तो वहाँ पे अलग-अलग पोस्ट पे पदाधिकारी होते हैं जो उस देश के साथ हमारे संबंधों, आना जाना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ये सारी चीज़ों का देख रेख और, और भी बहुत सारे ऑफिशियल्स काम होते हैं जो वहाँ पे उन, उनकी देख रेख में होते हैं। तो काफ़ी जिम्मेदारी भरा काम है। और अभी जो है वो राकेश मल्होत्रा को कैमरून गणराज्य में, में भारत के अगले उच्च उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं अगला question. Where were the seventh foreign office consultants consultations between India and Italy held in April 2019? April 2019 में भारत और इटली के बीच सातवें फॉरेन ऑफिस कंसल्टेशंस कहाँ आयोजित किए गए थे? तो ये आयोजित किया गया था रिसेंटली अभी दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। तो इसका उद्देश्य बेसिकली इस कंसल्टेंसी कंसल्टेंट का इटली और इंडिया के बीच में काफ़ी सारे समझौते हुए हैं, काफ़ी सारे एमओयूज पे हस्ताक्षर हुए हैं, तो दोनों कंट्रीज़ के वेलफेयर के रूप में इसको देखा जा रहा है। चलिए देख लेते हैं अगला question. Who was appointed as managing director and CEO of ICICI Securities in April 2019? April 2019 में किन्हें आईसीआईसीआई सिक्योरिटी प्रबंधक निदेशक सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो गाइस इसका आंसर है विजय चंदोक। विजय चंडोक को आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के प्रबंधक निदेशक और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। वो वर्तमान में आईसीआईसीआई BANK के कार्यकारी निदेशक हैं। BANK का मुख्यालय मुंबई में है और संदीप बख्शी सीईओ हैं। तो इसमें कितना सारा आपको क्वेश्चंस मिल गया। एक कि आईसीआईसीआई का हेड ऑफिस कहाँ है, वो मुंबई में है, तो वहाँ के सीईओ कौन है, वो संदीप बख्शी जी हैं। अभी आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के हेड किन को नियुक्त किया गया, क्वेश्चन तो वही है, विजय चंदोक जी को। इसके पहले वो क्या करते थे, इसके पहले वो कार्यकारी निदेशक थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which bank has entered into an MOU with Bharti AXA Life Insurance Company to distribute the latter's life insurance products? Bharti AXA Life Insurance Company के साथ किस BANK ने जीवन बीमा उत्पादों को वितरण करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर प्रवेश किया है? तो ये एक BANK है कर्नाटका BANK, दोनों ने मिलकर के इस पे, इस एमओयू पे, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे हस्ताक्षर किया है। कर्नाटक BANK ने जीवन बीमा उत्पादों को वितरित करने के लिए भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के साथ एक समझौता ज्ञापन में प्रवेश किया है, मतलब हस्ताक्षर किए हैं। यह PNB MetLife India Insurance Company Limited और एलआईसी के बाद BANK द्वारा किया गया तीसरा ऐसा ही टाई अप है। मतलब कैसा, एलआईसी जैसा और पीएनबी मेटलाइफ जैसा, ठीक है।
BANK 836 शाखाओं में अपने ग्राहकों को जीवन बीमा उत्पादों के लिए एक विस्तृत पसंद प्रदान करने में सक्षम होगा। तो भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के साथ जुड़ जाने की वजह से क्या हो गया है, कर्नाटका BANK के जो 836 सेंटर्स हैं, 836 जो ब्रांचेस हैं, वहाँ पे अब उनके कस्टमर्स को इंश्योरेंस का भी एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, जो कि पावर्ड बाय भारतीय एक्स, भारतीय एक्सा होगा। बेसिकली दोनों के बीच में समझौता, समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं इस चीज़ के लिए। चलिए देख लेते हैं अगला question. The Chennai Central railway station has been renamed as doctor M G Ramachandran Chennai Central railway station. Doctor M G Ramachandran was the founder of Chennai Central railway station का नाम बदलकर doctor M G Ramachandran Chennai Central railway station कर दिया गया है। तो डॉक्टर एम जी रामाचंद्रन संस्थापक थे किस चीज़ के, ठीक है, तो ऑल इंडिया अन्ना द्राविड मुन्नेत्र कज़गम, इसके वो संस्थापक थे, ठीक है। तो काफ़ी काम किया है उन्होंने इस फील्ड में, तो इसी वजह से चेन्नई सेंट्रल का जो नाम है वो अब बदल करके क्या कर दिया गया है, M G Ramachandran Chennai railway station, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अगला question. Who has became second ever cricketer from Jammu and Kashmir to play in Indian Premier League, which is also popularly known as IPL, जो अभी की चल रहा है। इंडियन प्रीमियर लीग में खेलने वाले जम्मू और कश्मीर के दूसरे क्रिकेटर कौन बने हैं? तो ये हैं रसीक सालमदार, ठीक है, जम्मू कश्मीर के हैं ये Rasikh Salam Dar. Indian Premier League मतलब कि आईपीएल में खेलने वाले जम्मू और कश्मीर के दूसरे क्रिकेटर बन गए हैं। उन्होंने टूर्नामेंट में मुंबई इंडियंस के लिए अपनी शुरुआत की थी। Parvez Rasool Indian Premier League में खेलने वाले जम्मू और कश्मीर के पहले खिलाड़ी हैं। तो ये यहाँ पे आपके तीन चार क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। एक कि अभी जम्मू कश्मीर से कौन सिलेक्ट हुआ है, तो इसका आंसर है रसीक सालमदार। वो किस टीम के लिए खेल रहे हैं, तो वो मुंबई इंडियंस के लिए खेल रहे हैं। इसके वो कहाँ से हैं, वो जम्मू कश्मीर से हैं। जम्मू कश्मीर से और कौन क्रिकेटर्स जुड़ चुके हैं आईपीएल के साथ, तो वो एक और है परवेज़ रसूल, ठीक है। तो इतने सारे क्वेश्चन इस टॉपिक पे बन गए हैं, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रीज़न है कि आईपीएल चल रहा है अभी, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप आगे आने वाले तीन चार छः महीनों में जो भी एग्जाम देंगे उसमें डेफिनेटली आईपीएल से रिलेटेड क्वेश्चन तो होंगे ही होंगे। और ये क्वेश्चन अपने आप में थोड़ा सा हटके क्वेश्चन है। नॉर्मली लोग क्या याद करते हैं कि कौन जीता, कौन हारा, कितना विन किया, कितना लूज़ किया, बट ये क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा हटके है और इसी लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. आप पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ज़रूर डाउनलोड कर लें। जो आंसर्स हैं वो येलो कलर ऑप्शंस में हैं। रोज़ बताती हूँ, फिर बताऊंगी, रोज़ बताऊंगी, ठीक है। तो चलिए, thank you so much for watching. Stay tuned to BE BANKER.